Bihar में संभावित चुनाव कभी भी संभव है, जैसे लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव एक साथ कराने की तैयारी हो रही है। ऐसे में कितना तैयार है आरजेडी और आप Hajipur Loksabha चुनाव को कैसे देखते हैं?
देखिए, निश्चित रूप से कहे तो नहीं, विशेष सत्र बुला कर करके एक मैसेज ये देना चाहते हैं देश के प्रधानमंत्री जी कि हम जो है कि हम चुनाव जो है कि किसी समय जो है कि हम करवाना चाहते हैं। किसी समय आप चुनाव करवा लीजिए, हम लोग तो तैयार हैं। गरीबों की बात करने वाला, दबे कुचले की बात करने वाला हमेशा गरीब की बात कर रहा है। बौर ब्लॉक से लेकर के जिला से लेकर मंडल और कमिश्नरी में सब दिन हम लोग धरना प्रदर्शन आंदोलन करते रहे हैं, गरीब की आवाज़ उठाते रहे हैं।
कह रहे हैं कि इंडिया वाले के सीट शेयरिंग का मामला फंस जाएगा, कहीं भी ये लोग एकजुट नहीं हो पाएंगे।
देखिए, हम लोग जो कि इंडिया के जो गठबंधन है, हम लोग एकजुट है, चट्टान नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
दिल्ली में केजरीवाल नहीं मानेंगे, वहाँ पर ममता बनर्जी नहीं मानेगी।
ये भारतीय जनता पार्टी के लोग जो है, फर्स्ट मीटिंग हुई थी ना, तो ये सारे लोग जो भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं, जो एनडीए के लोग हैं, सब लोग यही कहते थे कि केजरीवाल साहब नहीं आएंगे तो ममता दीदी नहीं आएंगी, तो मान लेते हैं कि शरद पवार नहीं आएंगे तो अमुक जगह नहीं आवेंगे। लेकिन आपने देखा सेकेंड मीटिंग हुई, उसमें भी लोगों ने पहुंचा। इसके बाद कहने का मतलब जो कि थर्ड मीटिंग जो हुआ महाराष्ट्र में, उसमें भी सब लोगों ने धीरे धीरे बढ़ रहा है। अभी कहने का मतलब कि आज जो है सीट शेयरिंग के लेकर के हो या लोगों के साथ बैठ कर करके जो है उसमें जो है कि अभी बैठ के कहने का मतलब शरद पवार जी के घर पर दिल्ली में जो है कि इंडिया की बैठक चल रही है,
कांग्रेस 10 सीट मांग रही है लोकसभा चुनाव के लिए बिहार में।
जिसमें हमारा मान लेते हैं कि नेता हमारे हैं और बिहार के उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी उसमें शिरकत करने के लिए गए।